नमस्कार मैं हूँ शालू बत्रा और आप देख रहे हैं पलपल विश्व प्रसित फल्गो मेले का वैदिक मंत्रू चारण के बीच हावन यग में आहूती डालने के साथ शुबारम हुआ उपायुक्त धरवे सिंग ने पत्नी सहित सभी उचाधिकारियों के साथ यग में पून आहूती डालकर फल्गो मेले का मंगल कामनाओं के बीच शुरुआत की तदो प्रांत उपायुक्त मंदी बरीसर में स्थापित फल्गो रिशी की मूर्ती के समक्षनत मस्तक हुए तथा पंदरा दिन चलने वाले इस विशाल मेले की सफलता की कामना की उन्होंने पवीत्र सरोवर में भी अराधना की उपायुक्त में पुलिस अधिशक ने मेले में पहुँचने वाले लाखो श्रधालू यात्रियों की सुविधा के लिए किये प्रबंदों का जैजा लिया तता संबंदित अधिकारियों को निर्देश दिये कि मेले के दोरान व्यवस्था बनाये रखने के लिए यात्रियों को बिजली पानी सड़क अस्था ही शोचाले वे सुरक्षा ववस्था को चाक चोबन बनाना सुनिश्चित करे उपायुक ने समूचे मेला परिसर में किये गया अलगलग प्रबंदों की भी जानकरी दी और बताया कि 15 दिन तक चलने वाले इस मेले में अमवस्या पर मुख्या स्नान होगा इस में अधर बनाया है या कोई दिक्कत ना हो साथ ही साथ है कि और जादा कंट्रोल करना पड़ रहा है या कोई कंटेंजन्जन्सी हो जाती है तो एक सेकेंड लेयर भी हमने नाको की बनाई है साथ ही साथ सारी गाटों पे हमारी ड्यूटिया रहेंगी महिला गाट है उस पे अलग से महिला ड्यूटि रहेगी मंदिरों। बाकि हमने पूरे जो गाउं है उसको sectors में डिवाइड कर दिया क्योंकि इतने जो तीरत के लिए यहां पर आएंगे लोग काफी संख्या में आते हैं काफी मात्रा में आते हैं तो गाउं में भी कहीं पर भी वेवस्ता खराब ना हो इस हिसाब से हमने सेक्टर बना कमेंट करें है सेक्योरिटी नंबर हमार की शरारती तत्वा अंदर घुसता है कोई पॉकेट मारना या कोई स्नाचिंग इस तरह की इंसिदेंट्स को हम रोख सके हैं बढ़ता जाएगा जैसे रश बढ़ता है बट मैक्सिमम फोर्च जो डिप्लॉई होगी अराउंड 1500 लोग डिप्लॉई किया जाएगे है पित्र अगर मन से भी 59 श्लोक तो यह कहता है 59 श्लोक के जब चंद्रमा का ख्षय हो यानी सवंवार की अमावस्या हो तब यहां पित्री करम करने से गया के समान जो हिंदू का सनातन धरम में पित्री कर्म का बड़ा तीर्थ माना गया है उसी के समान पुर्णे प्राप्त होता है तब भी सवंवार की अमावस्या होती है तब इस अवसर्क पे पिश्मा में हाँ इस महीने में यह आयोजन होता है जी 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 श्राधों में और महाभारत में भी वन परो में इसी तरह का उलेख है जहां युधिश्टर को यह बताया गया है ततो गच्छेद राजिंदर फल फल्कीवन में जाना चाहिए जो फल्कीवन अब अब भरंशो करके फल्गू तिर्थ हो गया है फल्क रिशी से फल्कीवन हुआ है तो क्या ही जी जी इसमें लाखों लोग शामिल रहते हैं 2001 से मैं देख रहा हूं जिस तरह से तो हर बार 16 श्राध होते हैं और कुल संक्या क कि अगर हम बात करें तो लगवग 10-15 लाख लोग अमावस्या के दिन ही 5-7 लाख लोग होते हैं निरंतर 12-13 घंटे मंदिर में लाइने लगी रहती हैं तो 15 जैसे श्रधालों से मिलना होता है तो बड़ी श्रधा से लोग आते हैं और संपर्क करते हैं पहले जानकारी लेत का जो यह स्थान है दिश्टवती में सनान करने के बाद ही पित्री कर्म करने का पुन्य मिलेगा तो तीर्थ में सनान करके और भगवान गदाधर यानि भगवान फलकरीशी के दर्शन करने के बाद पित्री कर्म किया जाता है तो बराबर पुन्य की महतामानी गई है